हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं ज्योति आपका स्वागत करती हूँ STUDY GEOGRAPHY चैनल पे। फ्रेंड, एक शानदार सेंट्रल यूनिवर्सिटी से PhD admission के लिए NOTIFICATION आया हुआ है, जिसकी सारी डिटेल्स को हम लोग अच्छे से कवर करेंगे। फ्रेंड्स, एप्लीकेशन फॉर्म फिल होना अभी दो दिन पहले ही स्टार्ट हुआ है, लेकिन फिर भी आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि इसमें जो ड्यूरेशन दिया गया एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का वो कम दिया गया है। ठीक है, वो जो इम्पोर्टेंट डेट है उसे हम लोग थोड़ी देर में कवर करते हैं, लेकिन सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं PhD में जो सब्जेक्ट दिए गए हैं। यहाँ पे जो ये बाउचर है फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे प्रोग्राम के को मेंशन किया गया है, लेकिन यहाँ पे हम लोग रीड आउट करेंगे सिर्फ PhD प्रोग्राम को, उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट दिए गए हैं। देन हम लोग देख लेते हैं जो यूनिवर्सिटी का नाम है, देन हम लोग सारी डिटेल्स को कवर करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, मैं चाहूँगी कि बहुत ही कम समय में ये वीडियो को पूरा कर दिया जाए ताकि आपको देखने में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं PhD में जो सब्जेक्ट दिए गए हैं वो कौन-कौन से सब्जेक्ट दिए गए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सब्जेक्ट है वो इंग्लिश में इंग्लिश दिया गया है, देन दिया गया है मैनेजमेंट स्टडीज़, टूरिज्म स्टडीज़ दिया गया है, जियोलॉजी दिया गया है। नेक्स्ट जो दिया गया है फ्रेंड्स वो दिया गया है बायोटेक्नोलॉजी, इकोनॉमिक्स, और उसके बाद में दिया गया है फिजिक्स। फिजिक्स के बाद है फ्रेंड्स मैथमेटिक्स। ठीक है, इतने सब्जेक्ट जो है PhD admission के लिए NOTIFICATION इतने सब्जेक्ट में आया हुआ है। हम लोग देख लेते हैं यूनिवर्सिटी कौन सी है। फ्रेंड्स, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। अगर आपका सब्जेक्ट है और आप एलिजिबल हैं तो आप एप्लीकेशन फॉर्म को ज़रूर फिल करिएगा। ठीक है, आगे हम लोग देख, देख लेते हैं यूनिवर्सिटी का नाम। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनिवर्सिटी है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। ठीक है, ये कश्मीर में ही लोकेटेड है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है NOTIFICATION कश्मीर एडमिशन टेस्ट, यहाँ पे जो सी यू के ए टी का फुल फॉर्म है फ्रेंड्स वो है central university of Kashmir admission test. ठीक है, यहाँ पे जो जिस भी प्रोग्राम में आपको एडमिशन चाहिए उसके लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू ही आपको एडमिशन मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, आगे हम लोग देख लेते हैं इनका जो एकेडमिक सेशन है वो 2021 है, आप देख ही लिए हैं। जनरल गाइडलाइंस दिए गए हैं, जनरल गाइडलाइंस हम लोग एक बार देख लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर गाइडलाइंस देखें हम लोग तो यहाँ पे दिया गया है जो आपका एडमिशन होगा वो जो है उसकी जो डिटेल्स है वो नीचे दी गई है। आगे दिया गया है अगर आप एलिजिबल हैं तो आप एप्लीकेशन फॉर्म को ऑनलाइन मोड में ही फिल करिए, ऑफलाइन मोड में फिल किया गया जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ठीक है, आगे दिया गया है फ्रेंड्स कि जो कैंडिडेट फाइनल ईयर एग्ज़ाम में अपीयर हुए हैं वो एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं, यानी कि अभी रिजल्ट अगर उनका नहीं आया है तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन जो एंट्रेंस टेस्ट होगा उसका रिज़ल्ट डिक्लेरेशन से पहले आपका रिज़ल्ट आ जाना चाहिए, आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर जो जो फ्रेंड्स इंटरव्यू होगा उसमें आपको मार्कशीट का ओरिजिनल कॉपी लेके जाना होगा, ठीक है। आगे दिया गया फ्रेंड्स कि जो आपका सिलेक्शन होगा वो होगा एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू। एंट्रेंस टेस्ट के बाद आपको जो है काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। आगे दिया गया है रिजर्वेशन जो होगा वो S C, S T, O B C, E W S, P W D को जो रिजर्वेशन दिया जाएगा वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग ही होगा। और यहाँ पे मेंशन किया गया है फ्रेंड्स कि जो आपका यहाँ पे मेंशन किया गया है एस सी, एस सी का मीन्स होगा शेड्यूल कास्ट, ना कि सोशल कास्ट, ठीक है। यहाँ पे मेंशन किया गया है फ्रेंड्स। और इतनी ही चीज़ें इसमें दी गई हैं जनरल गाइडलाइंस में। आगे हम लोग देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट डेट है वो क्या-क्या दी गई है। इम्पोर्टेंट डेट दी गई है फ्रेंड्स, एप्लीकेशन फॉर्म के जो ओपनिंग डेट है वो है सात अगस्त 2021, यानी सात अगस्त 2021 से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और क्लोजिंग डेट जो दिया गया वो 18 अगस्त दिया गया है, यानी कि सिर्फ 10 से 11 दिन दिया गया है आपको फ्रेंड्स। आगे देख लेते हैं एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड आपका 1 सितंबर तक आ जाएगा और जो एंट्रेंस टेस्ट होगा वो आपका 3 दिन होगा, 7, 8 और 9 सितंबर तक आपका इंटरव्यू, सॉरी एंट्रेंस टेस्ट होगा। देन आंसर की जो होगा वो एप्लीकेशन जो डाउनलोड होगा वो 9 अगस्त 2021 से एप्लीकेशन डाउनलोड होने लगेगा, ठीक है फ्रेंड्स। आगे देख लेते हैं, दिया गया है जो एप्लीकेशन फॉर्म और एप्लीकेशन फ़ी वगैरह है वो वेबसाइट पे सारी डिटेल्स अवेलेबल है फ्रेंड्स। वेबसाइट यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और एप्लीकेशन फ़ी जो है फ्रेंड्स वो दिया गया है सात सौ रुपया तीन सब्जेक्ट के लिए और तीन सौ पचास रुपया दिया गया है एडिशनल टू सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। एस सी एस टी के लिए तीन सौ पचास है तीन सब्जेक्ट के लिए, एक सौ पचहत्तर एडिशनल टू सब्जेक्ट के लिए दिया गया है, ठीक है। पी डब्ल्यू डी एप्लीकेंट जो हैं वो उनके लिए, वो उनके लिए कोई भी फ़ी नहीं है। यहाँ पे दिया गया फ्रेंड्स कि कोई भी समस्या हो या कोई क्वेरी हो तो आप यहाँ पे हेल्प डेस्क नंबर पे फ़ोन करके पूछ सकते हैं, या फिर ये यूनिवर्सिटी की जो है वेबसाइट दी गई है वहाँ पे आप एक बार ज़रूर चेक कर लें, ठीक है। सारी डिटेल्स को हम लोगों ने अच्छे से कवर कर लिया फ्रेंड्स, इतनी ही चीज़ें थी यहाँ पे। और कोई क्वेरी हो या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you friends.